तो भाई आज अभी समझेंगे कि Tata Motors में जो अभी आपका न्यूज़ आया है कि डीमर्जर होने वाला है सीवी और पीवी को लेकर के, तो इसमें एक चीज़ समझिएगा कि आ, कल का जो वॉल्यूम है ना, तो एक चीज़ इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। बहुत रिटेल ट्रेडर ये बोनस के चक्कर में फंसेगा और डीमर्जर के चक्कर में फंसेगा कि एक शेयर सीवी का मिल जाएगा, एक पीवी का मिल जाएगा। तो इसमें मेरा जो पर्सनल एनालिसिस है कि क्या है, क्या ये जो वॉल्यूम आज कल का बना तो इसमें क्या आपको दिख रहा है, चीज़ों को समझिएगा ध्यान से। इसका मैं आपको एक चीज़ दिखा रहा हूँ। तो देखो यहाँ पे कल Tata Motors में जो भी ट्रेडेड क्वांटिटी था आ, उसका सिर्फ और सिर्फ 19 से 20 परसेंट डिलीवरी में गया है। 19 से 20 परसेंट मतलब कहा जाता है कि अगर 75 परसेंट है तो समझो कि इन्वेस्टर का लॉन्ग टर्म के लिए इसमें विजन है, लेकिन यहाँ पे सिर्फ 20 परसेंट। जनरली कोई भी स्टॉक देखोगे, जनरली कोई भी स्टॉक अगर आप देखेंगे ना तो उसमें 30 परसेंट जाता ही है, जनरली 30 परसेंट, थर्टी फोर, थर्टी सिक्स इस तरह से जाता है। और ये इतनी बड़ी कंपनी टाटा मोटर और इसका डिलीवरी परसेंटेज गया है कल का 19 परसेंट। तो ये क्या शो करता है? ये शो करता है कि कल जो भी हुआ वो ज़्यादातर उसमें आपका ट्रेडेड सिर्फ इंट्राडे में ट्रेडिंग हुआ, ये इंट्राडे में ट्रेडिंग हुआ। अब बहुत लोग यहाँ पे हाई में जा कर के फंस गए होंगे। चलिए टेक्निकल चार्ट पे समझते हैं इसको। देखो कल मार्केट ओपन ही हुआ, इसमें गैप अप। जैसे अगर परसों का बाजार देखिएगा तो परसों ये क्लोज हुआ था 987 पे, 987 पे। उसके बाद कल मार्केट ही ओपन होता है थोड़ा सा मतलब अच्छा खासा न्यूज़ की वजह से गैप अप, जिसमें दस सौ सत्ताईस पे ओपन ही होता है, ठीक है। अब दस सौ सत्ताईस पे ओपन होता है और हाई लगाता है ये दस सौ पैंसठ का, ठीक। अब दस सौ सत्ताईस से सबको लगा होगा कि क्या हो गया, Tata Motors को चार पाँच परसेंट का तेज़ी दिखा रहा, पाँच परसेंट क्या उस समय और भी ज़्यादा से छः सात परसेंट का दिखा रहा था। तो बहुत लोग इसमें फंसे होंगे यहाँ पे साठ के आसपास में, पैंसठ के आसपास में, चौंसठ के आसपास में, दस सौ चौंसठ के आसपास में। अब अचानक से उसके बाद क्या हुआ, डाउन साइड। तो भाई देखो ये जो न्यूज़ आया है, ये न्यूज़ है कि एक साल के अंदर ऐसा कुछ देखने को मिलेगा, अभी नहीं। तो अभी अगर टेक्निकल्स आप समझते हो तो इस तरह से अभी निफ्टी जो चल रहा है एकदम अचानक से ऑल टाइम हाई पे है। तो लास्ट तीन महीना में बहुत बढ़िया निफ्टी रिटर्न दे चुका है। तो एक करेक्शन यहाँ पे अगर निफ्टी का चार्ट देखिएगा तो एक हेल्दी करेक्शन बहुत ज़रूरी है मार्केट में। तो जब निफ्टी करेक्ट करेगा तो उस समय Nifty50 का ये स्टॉक है तो क्या ये करेक्ट नहीं करेगा? तो अभी क्या बहुत बढ़िया टाइम है Tata Motors बाई करने के लिए? मैं तो कहूँगा कि नहीं। अभी जो भी है, जितना भी कैपिटल है, देख रहे हो इतना वॉल्यूम में सिर्फ 19% आपका डिलीवरी में जाता है। तो ये क्या शो करता है, इसमें इन्वेस्टर अभी बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगा रहा है। इन्वेस्टर कब दिमाग लगाएगा, जब सेम ये इस तरह से आपको ये सब लेवल पे मिलना शुरू हो जाएगा।
900 के आसपास आ जाए। ये जो लेवल है ये सब जगह पे 900 के आसपास फिर लेवल पे मिलेगा। अगर और करेक्ट करे तो और मतलब आप यहाँ पे देख लो, ये सब जगह पे 788, ये सब जगह पे इन्वेस्टर लोग इसमें दिमाग लगाएगा। अभी नहीं तो अभी कल तो बहुत लोग फंसे होंगे, फिर से मत फंसिएगा, इसमें तेज़ी दिखाया जाएगा। है बेसिकली न्यूज़ क्या कि सीवी मतलब कॉमर्शियल व्हीकल और पीवी मतलब प्राइवेट व्हीकल, ठीक है, पर्सनल व्हीकल सॉरी। तो इसी में जो है Tata Motors ने डिसाइड किया है कि जो सीवी बसेस और ट्रक्स, ट्रक्स का सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरर है इंडिया में Tata Motors, तो ट्रक्स और बसेस का जो भी कॉमर्शियल व्हीकल जो बनाती है उसको इसमें डाल देगी, और जो पर्सनल व्हीकल टाटा बनाती है उसमें उसको इसमें डाल देगी। मतलब कार्स हो गया, आपका इलेक्ट्रिक व्हीकल इसमें हो गया, सारा कुछ इसमें आ जाएगा। तो अभी इसके लिए मत मरो कि 1000 का शेयर है तो कैसे स्प्लिट होगा, कैसे क्या होगा। एक आपको ये मिलेगा, एक ये मिलेगा, जब मिलने का रहेगा कुछ न्यूज आएगा, मैं उस पर आप कहीं ना कहीं आपको अपडेट कर दूंगा। लेकिन अभी ये सब जगह पे फंसोगे तो लंबा समय के लिए आपका पैसा फंसा रहेगा, क्योंकि अभी सबको पता है कि मार्केट को एक करेक्शन चाहिए। अभी सब डर डर के डर डर के पैसा लगा रहा है भाई। तो इस चीज़ को समझिएगा और उसी के हिसाब से एक्ट कीजिएगा। बाकी आपका डिसीजन, प्रॉफिट आपका, लॉस आपका, you are responsible for your losses and profit.